अक्षे कुमार की ओ माई गॉड हो या फिर आमिर खान की पीके जिन जिन फिल्मों में रिलीजिन या रिलीजिस बिलीज को टच किया गया उन पर बवाल भी हुआ और सवाल भी और अब यही हो रहा है काली का एक पोस्टर सोशल मीडिया पर वाइरल होने के बाद जिसमें हिं कट मैं हूँ आपके साथ साक्षी चौहार बॉलिवुड की वो पांच फिल्म में जो फसी बड़ी कॉंट्रोवर्सी में फॉर हुर्टिंग दर रिलीजिस सेंटिमेंट और वो फिल्में है Oh My God, 2012 में रिलीज हुई Oh My God, एक सटारिकल कॉमेडी ड्रामा फिल्म है ये कहानी है कांजी लाल महता की, who doesn't believe in God and want to sue God इस फिल्म में टागेट किया गया धोंगी बाबा और अंध विश्वास को इस फिल्म पर भी काफी बवाल हुआ, Madhya Pradesh High Court asked the censor board to take actions against the objectionable comments on Hinduism P.K. 2014 में रिलीज हुई Aamir Khan's टावर फिल्म, जिसमें Aamir playing the character of an alien जो हमारे प्लानेट पर आता है एक research mission पर फिल्में एक alien के थूट इंडिया में चले आ रहे कुछ religious practices और superstitions को target किया गया and in the same film, lead actress Anushka Sharma fall in love with the Pakistani boy though this was the highest grossing film of that time पर इस film को काफी जादा criticism झेलना पड़ा and Vish Hindu Parishat और Bajrang Dal ने इस film की कुछ चीजों का अपोस भी किया My Name Is Khan, Shahrukh Khan's starer My Name Is Khan and I Am Not A Terrorist was basically against Islamophobia the movie didn't show any objectionable scenes or statements but want to tell people that not every Khan person is a terrorist Shiv Sena ने इस film पर काफी जादा objection उठाय और film release पर भी काफी जादा बवाल किया Dharm Sankat में 2015 में रिलीज हुई परेश रावल स्टार ये film एक comedy-drama film है जसमें एक ऐसे Hindu आदमी की कहानी दिखाए गई जो Muslims के काफी जादा गेंस था इस फिल्म का में एजंडा था ये दिखाना की इंसान का धर मातर नहीं करता एस लॉंग एस आक्ट्ली और विजली Water, 2007 में रिलीज हुई दीपा महतार्स फिल्म Water was nominated for best foreign language film category for the Oscars in 2007 ये फिल्म हाइलाइट करती है उन social practices को जो इंडिया में बरसों से चली आ रही थी जैसे की child marriages and the treatment of widows फिल्म के रिलीज के पहले ही इस पर काफी सारी controversy शुरू हो गई और कुछ एक्टिविस्ट ने फिल्म के सेट पर भी काफी जादा तोड़ फोड़ की तो ये थी वो कुछ फिल्म में जिनने religious और social beliefs को touch करने पर काफी जादा criticism चेलना पड़ा आपको क्या लगता है कि क्या ये फिल्म में वाकई में किसी के religious beliefs को hurt कर रही थी ये इन फिल्म में जो दिखाया गया वो एक brutal truth है जिसे नजर अंदास किया जा रहा था और काली पोस्टर को लेकर भी आप अपने views हमें comment section में बता सकते हैं and yes don't forget to like and share this video and subscribe to Uncut मैं हूँ आपके साथ साक्षी जोहान और आप देख रहे हैं Uncut